कहते हैं rabdi jalebi का असली मज़ा तो बनारस में ही है, जहाँ jalebi के साथ खास rabdi को सर्व किया जाता है। तो चलिए इस तमतमाते jalebi का आनंद लेने बनाते हैं Peth Puja के किचन में आज मलाईदार rabdi. ये है एपिक कॉम्बिनेशन, गर्मा गर्म jalebi और ठंडे ठंडे rabdi, लाजवाब। तो चलिए शुरू करते हैं आज ये रेसिपी। तो सबसे पहले आपको एक कढ़ाई गरम करनी है और उसमें डालना है घी। घी से निचले वाले बर्तन के हिस्से में दूध चिपकेगा नहीं। तो चलिए इसमें अभी हमने डाला है आधा लीटर दूध। ये टोन्ड मिल्क है, आप कोई भी दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे होमोजेनस दूध या फिर फुल क्रीम दूध। इसके बाद यहाँ पे हमने लिया है ब्रेड। तो जब तक दूध उबल रहा है तब तक हम यहाँ पे ब्रेड के जो स्लाइसेस है उसे हम एक मिक्सर जार में डालकर अच्छे से इसे पीस लेते हैं। इससे आपका कुकिंग टाइम कम हो जाएगा और ये एक किफ़ायती rabdi बनेगी। ये देखिए, इसका हमने पाउडर बनाकर लिया मिक्सर जार में। चलिए अब दूध की तरफ बढ़ते हैं। तो ये अच्छे से उबल चुका है। ये टाइम पे आपको क्या करना है, इसमें ऐड करना है अब केसर। इससे रंग बहुत ही बढ़िया आता है। सुनहरा रंग आने से ये rabdi दिखने में बहुत बढ़िया भी लगती है। अब इसमें डालते हैं milk powder. इससे एक सिल्की टेक्सचर आता है rabdi को। तो चलिए इसे हमने मिला दिया। थोड़े टाइम बाद लगभग दो से तीन मिनट चलाते हुए इसका रंग कुछ इस तरह आपको दिखाई देगा। फिर इसमें हम ऐड करते हैं चीनी। इस मोमेंट में थोड़ी पतली हो जाएगी rabdi, लेकिन थोड़ी देर बाद ये अच्छी खासी गाढ़ी हो जाएगी। अब चीनी के साथ तो इलायची ज़रूरी है, इसे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। बीच-बीच में आपको इसे चलाते रहना है लगभग हर दो से तीन मिनट में। अब इसमें हम ऐड करते हैं जो ब्रेड पाउडर बनाया था ना, उसे हमें ऐड करना है चीनी के बिल्कुल दो मिनट के बाद। तो अब इसे आपको धीमी आंच पर लगातार तीन से चार मिनट पकाना है और ये तीन से चार मिनट के बाद अच्छे से उबल जाएगा और ये मिश्रण गाढ़ी होना शुरू होगी। ये देखिए, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर अच्छी सी गाढ़ी हो चुकी है। एक चम्मच से हम चेक करते हैं इसका थिकनेस। ये देखिए। अब चलिए गैस बंद कर देते हैं। थोड़ी देर के लिए इसे हम ठंडा होने रखेंगे, लगभग एक घंटे के लिए। एक घंटे के बाद ठंडा हो जाने पर ये कुछ इस तरह आपको दिखाई देगा। ये देखिए, इसका टेक्सचर देखिए। चलिए इसे एक बोल में हम निकाल लेते हैं और गार्निश करते हैं थोड़े सीड्स के साथ। आप ड्राई फ्रूट्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए इसे हम फ्रिज में रखते हैं और फिर इसे ठंडा ठंडा सर्व करते हैं।
साथ में यहाँ पे हमने लिया है jalebi. ये आता है मलाईदार दानेदार rabri के साथ jalebi. और इसका टेक्सचर देखिए, ये खाते ही आपको इतना मज़ा आएगा कि आप इसे बार-बार बना के खाएंगे। ये देखिए, लीजिए एक jalebi, ऐड करें ऊपर से ये मलाईदार rabri और गार्निश करें इसे कोई भी ड्राई फ्रूट के साथ और इसका आनंद लीजिए। दिल से बनाइए, दिल से खाइए। आज Peth Puja में आपको ये मलाईदार rabdi jalebi के साथ कैसी लगी ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। और इसी तरह Peth Puja के वीडियोस पसंद आते हो ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.